तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, समझेंगे, जानेंगे कि वेरिकोसील की समस्या में जब पेशेंट एक ऐलोपेटिक डॉक्टर के बाद जाता है, उसे सरजरी सजेस्ट की जाती है और वो सरजरी कराब ही लेता है, तो फिर भी उसकी समस्या खतम क्यों नहीं होती क्यों उसकी वेरिकोसील की समस्या फिर दुबारा आकर होती है, फिर दुबारा देखने को मिलती है, जिसकी वज़ा से उसकी परेशानी पहले के मुकाबले एवन कई जादा बढ़ जाती है ऐसा क्यों होता है? क्या असल में ये प्रोसेस है? क्या राइट ट्रीटमेंट है जो आपको लेना चाहिए? बात करेंगे इन सब के बारे में आज की इस वीडियो में नमस्कार मैं लले शर्मा स्वागत करता हूँ आपका अपनी इस वीडियो में जहां पर आज हम वेरिको सील की समस्या के बारे में जानेंगे साथ ही सर्जरी से होने वाले नुकसान के बारे में भी समझेंगे तो जब एक वेरिको सील का पेशेंट एय tvåपैट डॉक्टर के पास जाता है तूडियो पर उसे सर्जरी सजेस्ट की जाती है सर्जरी में open type सर्जरी होती है और भी दो तरीके की सर्जरी होती है डॉक्टर पेशेंट की condition के according उन्हें सर्जरी सर्जेस्ट करते हैं कि आप ये कराईए या ये कराईए लेकिन उस सर्जरी में एक सबसे बड़ी बात जो डॉक्टर साफ साफ कहते हैं कि there is no guarantee of anything कि आपको सर्जरी कराने के बाद भी ये problem दुबारा नहीं आएगी या खतम हो जाएगी इस बात की कोई guarantee नहीं है अब आप यहाँ पर खुद सोचिए कि अगर आप सर्जरी भी करा रहे हैं बॉडी में चीरा फाड़ी भी हो रही है आप दर्द भी जिल रहे हैं दवाई भी घा रहे हैं लेकिन उसके बाद भी अगर आपको अराम ना मिले तो क्या आपको काम कराएंगे आंसर आपको मिलिया बिल्कुल नहीं और यही वज़ा है कि आयरुवेदिक डॉक्टर्स होमोपेदिक डॉक्टर्स होमोपेदिक देखे उसका ट्रीटमेंट लेके एक बार कोशिश करिए लेकिन हाँ यहाँ आपको जो ध्यान रखना है अगर आप सोचते हैं कि मैं तीन दिन दवाई लोगा हफता दवाई लोगा और मेरी प्रॉबलम में मुझे फरक दिखना चाहिए तो शाद यह पॉसिबल नहीं है फिर आपके लिए सर्जरी एक राइट आप्शन है क्योंकि परिशानी महीं रहेगी लेकिन अगर आप थोड़ा सा भी पेशेंट्स लग सकते हैं तो ध्यान लखिए आपको आयूरवेदिक और इवन होमोपेटिक में बहुत ही कारकर और अच्छे रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं और मिलते हैं बहुत सारे पेशेंट को वेरिकोसील की समस्या में जिसका सबसे बड़ा फायदा क्या है कि बिना चीर फाड के आपकी समस्या ठीक हो रही है तो कौन नहीं कराना चाहेगा हर कोई कराना चाहेगा बड़ यहाँ पर कई पेशेंट का सवाल आता है कि सर हमने तो आयरवेद एक दवा ली थी लेकिन हमको मासे फायदा नहीं हुआ या हमको ऐस सच कोई रिलीफ नहीं मिला दिक्कत अभी वहीं की वहीं है या इवन कई बार लोग ये भी बोलते हैं कि सर होमोपेटिक मेडिसन्स मैंने ली बल्कि मैंने दो डॉक्टर्स चेंज कर लिया मैंने अलग-अलग जगा से ली मेरेको कोई रिलीफ नहीं मिला यहाँ पर कुछ चीजे आपको खुछ से चेक करना जरूरी है तो कारण आपको पता है और यही एक सबसे बड़ा कारण होता है जहां लोग होमोपेटिक ट्रीट्मेंट को सबसे जल्दी ओप्ट करना पसंद करते हैं क्योंकि इसमें अगर हम बात करते हैं परेज की तो ना के बराबर होते हैं दूसरी बात करते हैं अगर medicines की तो medicine आपके मूँ में जाते ही घुल जाती है घुलने के साथ ही वो blood के साथ मिलती है और अपना काम करना शुरू कर देती है मतलब इसके जो action होते हैं वो बहुत fast होते हैं इसी लिए इसके जो आपको result है वो भी काफी अच्छे और जल्दी देखने को मिलते हैं साथ ही यह जो medicines होती है यह alcohol based होती है इससे फाइदा क्या है यह बहुत जल्दी आपके शरीर में absorb होके अपना काम करना शुरू कर देती है इसको आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि अगर आपने कभी drink की हो कभी alcohol consume की हो तो वो थोड़े सा amount लेने में ही कितनी जल्दी आपको response कर देती है कितनी जल्दी आपको hit कर देती है सोचिए उसी base पे उसी formula पे base जोती है इसकी medicines इसी लिए इनका जो action होता है वो बहुत ही अच्छा और कारगर होता है साथ ही सबसे बड़ी बात homopathic medicines के कोई side effect नहीं होते है कोई नुकसान नहीं होते इसलिए जादातर लोग इनको लेना पसंद करते हैं prefer करते हैं क्योंकि जब patient हमारे यहां आते हैं तो अल्रेडी बहुत ठके होते हैं बहुत हार चुके होते हैं कि सर अमने यह दवा ली यह परेज किया उससे में कोई यह दिक्कत आ जाती है वो दिक्कत आ जाती है लेकिन जब वो यहां से treatment यानि भारत homopathic से treatment शुरू करते हैं तो पहले ही महीने में उनको realize जोना शुरू हो जाता है साथ ही जब वो दवा लेना शुरू करते हैं उससे पहले वो अपना एक report कराते हैं और उसके बाद एक महीने बाद या 40 दिन बाद जो डॉक्टर ने suggest करते हैं उसके बाद एक report कराते हैं आपको report में visible change दिखते हैं नहीं दिखते तो मैंने आपको बताया last option surgery है लेकिन ऐसा होता नहीं है लेकिन surgery के case में अगर हम बात करें तो almost 70% लोगों के साथ वही problem दुबारा होने के chances होते हैं और हो सकता है अभी तक आपको ये सारी बाते शाहर ना पता हो आप इससे अंजान हो लेकिन फिर भी अगर अब भी तक आपको ये बात नहीं पता थी तो अब पता लग गई है तो अपने treatment का चुनाव आपको खुद करना है कि कौन सा treatment आप लेना चाते हैं लेना पसंद करेंगे किसी भी तरीके के doubt के लिए आप भारत होमोपैतिकी टीम से नीचे दिये के number पर call करके संपर कर सकते हैं अपने doubts पूछ सकते हैं अपनी समस्या के बारे में discuss कर सकते हैं फिर भी अगर और कोई सवाल रह गया हो जो आप हमसे पूछना चाते हो या जिसका जवाब आप चाते हैं कि मैं इस वीडियो में add करूँ तो आप comment section में भी लिखके हमसे पूछ सकते हैं वीडियो अच्छी लगी तो like जरूर कर देना और इसको जादे से जादा share करें ताकि actually लोग जान पाएं कि असल में एलोपैत में आयरुवेद में और होमोपैतिक में क्या फरक होता है हमें कब कौन सा treatment लेना चाहिए और किसी भी treatment को लेने से पहले हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए तो I hope काफी कुछ आपको इस वीडियो के माद्यम से समझ आया होगा इसी के साथ आप सबसे चलने की इजाज़त चाहूँगा मिलूँगा अपनी अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्टा